आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे AC-DC DOV Bulway की manufacturing कैसे होती है और इसमें कौन-कौन से raw parts लगते हैं तो अगर आप इसके बारे में जानना चाते हैं तो इस वीडियो को सुरू से लेकर लाज तक जरूर देखिए गया नमस्कार दोस्तों मेरे नाव में राजंद और आप हम से order करवा सकते हैं तो सबसे पहले इन parts के बारे में बात करते हैं सबसे पहले यह आपको DOV दिख रही होगी इसको direct on board कहा जाता है दोस्तों जब आप इसको अपने बल्व में implement करेंगे तो उसमें किसी भी ड्राइवर यह circuit की ज़रुत नहीं पड़ती है इसको आप direct supply दे दिन के अंदर ship करवा देंगे यह से ठीक है तो उसके बाद next आता है दोस्तों यह batteries बहुत अच्छी quality की batteries हम मंगाते हैं यहाँ पर देखे अभी यह पैक्ट है इसके अंदर इसके भाहर से insulation cover भी लगा होता है और production के लिए हमने इसमें separator भी दिया होता है ताकि कोई भी short circuit बगरा ना हो पाई बल्व के अंदर ठीक है और यह connector इसको attach करने के लिए होता है अभी हम इसका एक demonstration आपको करके दिखाएंगे कि आपको किस तरीक से बनाना है अगर आप हमसे raw material लेते हैं तो ठीक है तो यह batteries है आपके अवल battery भी आप हमसे order करवा सकते हैं इसकी जानकारी और इसका प्राइस बगरे हमने सारी website में दिया हुआ है तो आप हमारी website.com पर जाके order कर सकते हैं इसके बाद गाइस यह इसके बल्व के rings आते हैं यह भी चाहिए तो आप लेना चाहिए तो ले सकते हैं उसके बाद यह diffuser आते हैं यह diffuser को आप अगर खरीदना चाहते है तो वह भी खरीच सकते हैं हमसे single parts में यह आप चाहिए तो सारे parts को एक साथ खरीदना चाहते हैं वह भी खरीच सकते हैं SKD में ठीक हैं तो आप यह लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं उसके बाद यह हमारे पर housing आती है body जिसमें आपको हमारी company का branding दिखेगा ठीक है और इसके अं होंगी तो हम यह भी आपको उपलब्त करवा देंगे ठीक है तो अगर आपको कोई भी raw parts लेना है जैसे कि B22 cap हो गई आपकी housing हो गई और आपकी यह ring और आपकी diffuser हो गई अगर आपको इन में से कोई भी order करना है तो आप हमारी website से order कर सकते हैं यह आपको DOB आपको वहां प किस तरह की से ठीक है दूसरी हमारे पार 2000 mh की battery है यह भार सा आपको insulation दिख रहा होगा दो जब आप इसको open करेंगे तो यहां पर आपको battery की specification आपको दिखेंगी और साथी साथ और insulation safety वजह से लगाया रहता है और यह separator भी लगाया रहता है safety वजह से ताकि bulb के अंदर कोई भी problem ना उपाए ठीक है दोस्तों अब आपको बताएंगे बैटरी को open करके कि इसके अंदर क्या-क्या डिटेल्स है ठीक है तो यह भी हमारे पार नया box है हमने इसके किवल इसकी taping open कर रखी है ठीक है और यहां पर देखें सारी batteries है एक battery को हम open करके दिखाते हैं आपको एक बैटरी निकाली हमने और कटर के माधियम से इसको हमने कट किया जोस्तों आप मत किजिएगा आपको कीवल दिखाने के लिए हम इसको open कर रहे हैं ताकि अंदर से आपको battery के बार में पता चले कि कैसी है क्योंकि बाहर से तो कोई भी insulation लगा देगा तो आपको देखें यहां पर verified है और इसमें बैटरी के सारी details लिखी हुई है यह 12 अमिच की बैटरी हमने उपन करी है हमारे पास 2000 अमिच की बैटरी है तो वह भी similar ही है यहां पर देखिए आप यह verified होता है तो आप इसका model number देख सकते हैं तो अभी आपको पता चले कि होगा हमारे पास किस टाइप की बैटरी है और हम इसको monitor में पी टेस्ट करके बताएँगा में इसपी बोल्टेज कितनी है अम मलति मेंटर निकालते हैं तो घाइजी हमने मर्टी में मृट हम निकाल दिया है और अब आप इसको तो आपको जितनी बैटरी चाहिए, बाकि हमारी पैक्ट रहती है, सौसो की पैक्स में, अगर आपको जितना बैटरी चाहिए, हम से order करवा सकते हैं, बाकि बहुत सारा material जो है झाल